हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है steam skin कैसे customize करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, steam ओपन कर लेना। ओपन होने के बाद आपके केस में भी इस तरह से steam ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो ऊपर आपको टॉप पे दिख जाएगा steam, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा इंटरफेस, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे लिखा होगा सेलेक्ट the skin. तो आपको क्या करना है, इसके नीचे skin सेलेक्ट करने के लिए दिख जाएगा। तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे वो लिस्ट ओपन हो जाएगा। यदि आपके केस में दूसरा skin इंस्टॉल होगा या नहीं तो customize किए होंगे तो यहाँ पे वो लिस्ट दिख जाएगा। यदि आपने customize नहीं किए होंगे तो यहाँ पे डिफॉल्ट एक ही दिखेगा, यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा नहीं दिखेगा। तो इसको आपको कैसे customize करना है वो मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, इसको यहाँ पे मिनिमाइज कर देना है। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है steam skin डाउनलोड, इस तरह से टाइप कीजिएगा। इसके बाद आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन दिख जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको दो चीज बताऊंगा कैसे आपको करना है। एक तो customize वाला ऑप्शन होता है, यहाँ पे आप customize वाला ये देख लीजिएगा, इसको आप ओपन कर लीजिएगा। यानी तो आप बने बनाया जो फुल customize होता है उसको आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस वाले ऐप से यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, इसको भी आप ओपन कर लीजिएगा। सबसे पहले हम देखते हैं कैसे आपको customize करना है। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको customize करने के लिए दिख जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्रिएट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। आप देख रहे हैं आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे लेफ्ट साइड में देखेंगे यहाँ पे फॉन्ट स्टाइल दिख जाएगा। आपको जो भी फॉन्ट रखना है यहाँ पे आप अपने हिसाब से जो भी फॉन्ट रखना चाहते हैं वो फॉन्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद जो भी आप प्राइमरी कलर सेलेक्ट करना चाहते हैं वो कलर आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से जो भी कलर रखना चाहते हैं उस कलर को आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे इसको क्लोज कर दीजिएगा। ऐसे ही यदि आप सेकेंडरी कलर चूज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप सेकेंडरी कलर चूज कर सकते हैं, जो भी आप रखना चाहते हैं यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। सारा डिजाइन यहाँ से आप कर सकते हैं। डिजाइन करने के बाद आपको क्या करना है, यदि आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे डाउनलोड स्क्रीन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं ये skin डाउनलोड हो चुका है। तो इस तरह से आप skin को डाउनलोड कर सकते हैं। बाद में आपको बताऊंगा इसको कैसे इंस्टॉल करना है। अब हम बात करते हैं दूसरे वेबसाइट के बारे में जहां पे बने बनाया skin मिल जाएगा आपको। यहाँ पे आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारा skin दिख जाएगा। आपको यहाँ पे मैं metro skin डाउनलोड करके इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। इसके लिए आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको सबसे नीचे दिख जाएगा डाउनलोड करने के लिए, यहाँ पे सबसे नीचे आ जाइएगा। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको डायरेक्ट डाउनलोड करने के लिए दिख जाएगा, या तो आप यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं या नहीं तो आप यहाँ से भी क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से और डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से मिनिमाइज कर देना है। मिनिमाइज करने के बाद आपको क्या करना है, डेस्कटॉप के ऊपर आना है। इस विंडो को भी यहाँ से आप क्लोज कर दीजिएगा। अब आपको क्या करना है, इसको यहाँ पे एक्सट्रैक्ट कर लीजिएगा।
इसको आपको एक्सट्रैक्ट कर लेना है, जो जिप फाइल है उसको आपको एक्सट्रैक्ट कर देना है। एक्सट्रैक्ट होने के बाद इस तरह से ये विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देखेंगे तो इसके अंदर आपको फोल्डर दिख जाएगा। इसके अंदर आप चेक कर लीजिएगा आपके केस में यहाँ पे डाटा है या नहीं। तो इस तरह से आप यहाँ पे चेक कर लीजिएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे दिस पीसी दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा सी ड्राइव, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप ये चेक कर लीजिएगा आपके केस में steam कहाँ पे इंस्टॉल है। यदि सिक्सटी फोर बिट होगा तो इसके अंदर इंस्टॉल होगा, यदि आपने थर्टी टू बिट के अंदर इंस्टॉल किए होंगे तो यहाँ पे इंस्टॉल होगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अपने हिसाब से यहाँ पे चेक कर लेना है आपके केस में steam कहाँ पे इंस्टॉल है, उसके हिसाब से यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से इसके अंदर आप चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको steam फोल्डर दिख जाएगा। इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है skin. यहाँ पे आप सर्च कर लीजिएगा, आपके केस में यहाँ पे skin का फोल्डर होना चाहिए। यदि आपके केस में भी यहाँ पे skin का फोल्डर नहीं है, जैसे आप देख रहे हैं मेरे केस में यहाँ पे skin का फोल्डर नहीं है, ऐसे ही यदि आपके केस में भी मिसिंग होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको न्यू के ऊपर जाना है। इसके बाद यहाँ पे आपको फोल्डर के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से जाएगा। अब आपको यहाँ पे नाम टाइप कर देना है skin, इस तरह से टाइप कर लीजिएगा जैसा मैंने टाइप किया एग्जैक्ट ऐसा ही टाइप करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे skin फोल्डर ऐड हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस फोल्डर को आपको ओपन कर लेना है। ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इस वाले को आप कॉपी कर लीजिएगा। इस वाले को भी आप यहाँ से कॉपी कर सकते हैं। पहले आप इस वाले को कॉपी कर लीजिएगा, यहाँ पे आप पेस्ट कर दीजिएगा। इस तरह से इसको आप पेस्ट कर सकते हैं। ऐसे ही आपको क्या करना है, दूसरे वाले जो यहाँ पे एक्सट्रैक्ट किए थे आपने उसको भी यहाँ से आपको कॉपी कर लेना है। यहाँ पे आपको कॉपी कर लीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इसको पेस्ट कर सकते हैं। इस तरह से आप इसको पेस्ट कर दीजिएगा। चलिए यहाँ पे ये पेस्ट हो चुका है, दोनों पेस्ट हो चुका है। तो आपको क्या करना है, इसको यहाँ से बाहर कर दीजिएगा। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे ये दोनों पेस्ट हो चुका है। तो इस तरह से आप इसको पेस्ट कर दीजिएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको steam ओपन कर लेना है। ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे steam के ऊपर जाना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग के ऊपर जाना है। यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा इंटरफेस, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा skin, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा metro. आप देख रहे हैं यहाँ पे metro दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से metro सेलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करते हैं इस तरह से रीस्टार्ट के लिए बोलेगा। तो आपको क्या करना है, रीस्टार्ट steam के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से steam रीस्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। रीस्टार्ट होने के बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे metro skin चेंज हो चुका है। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा टॉप पे यहाँ पे कलर भी चेंज हो चुका है। यहाँ पे आपको डिजाइन चेंज मिल जाएगा। यहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते हैं। यदि आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ये वाला ऑप्शन भी यहाँ पे आपको दिख जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे चेंजेज हो चुका है। तो यहाँ पे आपको कुछ कुछ चेंजेस मिल जाएगा। हो सकता है आपके केस में यहाँ पे कुछ कुछ चीज काम नहीं करे। तो इस तरह से आप metro skin भी आप सेट कर सकते हैं और इस तरह से आप steam skin भी चेंज कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं दूसरे वाले का, जो आप देख रहे हैं ये वाला काम नहीं कर रहे, यहाँ पे लिस्ट में नहीं दिखा रहा है। तो इसको इंस्टॉल करने के लिए दूसरा तरीका है, ये लंबा प्रोसेस है, इस वीडियो में नहीं बताऊंगा।
बाकी चीज़ इस वीडियो में मैं कवर कर चुका हूँ, skin कैसे चेंज करते हैं steam का या metro skin कैसे सेट करते हैं steam के अंदर, वो भी आपको बता चुका हूँ। हो सकता है metro skin के अंदर यहाँ पे आपको कुछ चीज़ काम नहीं करे तो आपको क्या करना है, यहाँ पे चेक कर लेना है। यदि बाद में यदि आप बाय डिफॉल्ट यूज करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग के ऊपर जाना है। इसके बाद यहाँ पे आप डिफॉल्ट चेंज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। इसके बाद इस तरह से रीस्टार्ट के लिए बोलेगा तो आप रीस्टार्ट कर सकते हैं। रीस्टार्ट होने के बाद इस तरह से ये डिफॉल्ट आ जाएगा। तो इस तरह से आप यदि वापस आना चाहते हैं तो इस तरह से आप डिफॉल्ट सेट कर सकते हैं। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.